स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपकी अपनी TIMES OF KNOWLEDGE family में। दोस्तों यहाँ पर आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा डाउट चल रहा है क्योंकि कि आप लोग फॉर्म कितने भर सकते हैं, कौन से रीजन में भर सकते हैं, क्या अलग-अलग रीजन में भर सकते हैं, हर लेवल के लिए भर सकते हैं। क्योंकि क्या है ना कि बहुत सारी पोस्ट ऐसी हैं, मैक्सिमम कह सकते हैं, बहुत ना के बराबर है जिसमें एक्सपीरियंस नहीं चाहिए होगा, या फिर बहुत सारी पोस्ट ऐसी होती है कि आपकी इस रीजन में आप लोग एलिजिबल तो है, अगले रीजन में उसकी वैकेंसी ज़्यादा है और उसमें भी एलिजिबल है तो आप उसमें अप्लाई करना चाहते हैं। और बहुत सी जॉब ऐसी है कि आपकी एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग आपके रीजन में जॉब नहीं है और आप ना उसमें जाना चाहते हैं, पर आपके दूसरे रीजन में ज़रूर है, तो आप उसका क्या करें। और आपको एग्जामिनेशन सेंटर जो रहेगा उसका क्या सीन है कि एग्जामिनेशन सेंटर हमारे वही रहेंगे या एक रीजन के रहेंगे या फिर हम अलग-अलग रीजन के भर देंगे, या हर फॉर्म में हमको अप्लाई करने के लिए हर फॉर्म अप्लाई करना है तो सेंटर्स देने पड़ेंगे क्या, हर फॉर्म अप्लाई की फ़ीस लगेगी क्या, ये सारे डाउट्स मैं आपके यहाँ क्लियर कर रहा हूँ, तो प्लीज़ सुन लो। थोड़ा सा समय लूँगा पर सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी और फॉर्म में कोई जल्दबाजी मत करना। पहली चीज़ कि आपका जो यहाँ पर देखिए, जैसा मैंने पिछले वीडियो में बताया आपको, जो नोटिफिकेशन का वीडियो था कि तीन लेवल की पोस्ट होगी, एक दो तीन। जो आपकी पहले लेवल है वो है आपका ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन वाली, ठीक है, फिर टेंथ आपकी ट्वेल्थ वाली है और टेंथ वाली है। तीन लेवल की पोस्ट है सारी, आप तीनों के लिए फॉर्म भर सकते हो, पहली चीज़ हो गई। दूसरी ये चीज़ है कि आप दो के लिए भरना चाहते हैं दो के लिए भर सकते हो, इस एक के लिए भरना चाहते हैं एक के लिए भर सकते हो, आप हर किसी पोस्ट के लिए फॉर्म भर सकते हो, ये चीज़ आप जान लीजिए, ठीक है। अब इतनी बात समझ में आई। अब बात आती है कि हर एग्ज़ाम हम सब लोग मतलब जितने फॉर्म भर रहे हैं, जितनी पोस्ट भर रहे हैं, उसके लिए सबके लिए एग्ज़ाम देना पड़ेगा? नहीं, एग्ज़ाम अगर आपने तीन लेवल के लिए भरा है, यानी ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन और टेंथ, तो आपको तीन एग्ज़ाम देने हैं, चाहे आपने फॉर्म कितने ही पोस्ट के लिए भरा हो। अगर आपने दो लेवल के लिए भरा है तो दो एग्ज़ाम देने, अलग-अलग एग्ज़ाम होंगे, और अगर एक ही लेवल के लिए भरा हो तो आपको एक एग्ज़ाम देना है। ये हो गई एग्जामिनेशन की बात कि एग्जामिनेशन हमें कितने देने होंगे। अब एक और चीज़ आती है, अब देखिए पहले बताओ फॉर्म आप जितने चाहो उतने भर सकते हो, ओके, जितने चाहो उतने पोस्ट के लिए फॉर्म भर सकते हो, बस लेवल आपके तीन रहेंगे, मैक्सिमम एग्जाम आपकी तीन रहेगी। अब बात आती है कि आपने जो पहला फॉर्म भरा, फर्स्ट फॉर्म भरा आपने, आपने आपके रजिस्ट्रेशन से आपके फर्स्ट फॉर्म में आपने चाहे कोई सा भी लेवल लेवल का भरा हो, आपने चाहे इलेवेंथ का सॉरी ट्वेल्थ का लेवल हो या फिर आपका टेंथ का लेवल हो या फिर ग्रेजुएशन का लेवल हो, किसी ले, भी लेवल से आपने आपके रजिस्ट्रेशन से अगर पहला फॉर्म जो भरा होगा उसमें आपको तीन सेंटर्स दिए होंगे एग्जामिनेशन के। अब आप जो सेंटर चूज करते हैं ना, जो पहला सेंटर तो वो आपका रीजन बन जाता है, यानी कि आपने जो सेंटर में एग्जाम देंगे उसी रीजन में आपको आपका होम रीजन होगा वो। अब वो होम रीजन होने के कारण आपको उसी एग्जाम मतलब आपका एग्जामिनेशन वहाँ होना है। दूसरी चीज़ डीवी भी वहीं होना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। अब पोस्टिंग और ये सब चीज़ें तो बाद की बात है, क्योंकि आप वो जहाँ जॉब मिलेगी वो अलग चीज़ है, पर ये एग्जामिनेशन से लेकर डीवी तक आपका वहीं सब कुछ होना है, तो ये चीज़ ध्यान रखना। तो ये तीन जॉब भरेंगे ना, तीन एग्जामिनेशन सेंटर उस टाइम पे एग्जामिनेशन फॉर्म भरते टाइम पहला चाहे कोई सा भी आपने लेवल का भरा हो, वो वहाँ पर ये एग्जामिनेशन जो है वो आपके वहाँ पर सेंटर्स फ्रीज हो जाएंगे। उस वो क्या होंगे वो मैं एक बार आपको बता देता हूँ कि देखिए आपको यहाँ पर जो चीज़ लिखी है आपको यहाँ पर बता रखा है कि देखिए यहाँ पर बता रखा है कि आपने जो भी आपने आपने एग्जामिनेशन पहला फॉर्म रजिस्ट्रेशन का भरा उसमें तीन सेंटर दिए, वो तीन सेंटर फ्रोजन हो जाएंगे, मतलब आपके वो फ्रीज हो जाएंगे, मतलब वही आपके सेंटर्स रहेंगे, चाहे आप उसके बाद ट्वेल्थ का भरें, उसके बाद ग्रेजुएशन का भी भरें या फिर किसी भी रीजन से पोस्ट भरें, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, चाहे कितने भी फॉर्म भरें आपको यहाँ पर ही देना होंगे, ये चीज़ ध्यान रखना। तो आपका जो भी रीजन पहला बनेगा उसी रीजन में एग्जामिनेशन देनी है। अब एग्जामिनेशन जो तो चलो उसी रीजन में देनी है, पर हम हर, हर रीजन के फॉर्म भर सकते हैं क्या? यस, भर सकते हैं, बिल्कुल भर सकते हैं। आप जो चाहो वो रीजन के फॉर्म भर सकते हो। आपने ट्वेल्थ लेवल का आपने एक फॉर्म भरा, आपके एग्जामिनेशन सेंटर दिए, या फिर टेंथ का भरा एग्जामिनेशन सेंटर दिए आपने, या कोई सा भी भरा हो, ग्रेजुएशन का भरा हो, आपने कोई सी पोस्ट के लिए भर दिया उसमें, ठीक है, इन, इन लेवल पे। तो उसके बाद आप चाहे कितनी भी पोस्ट के लिए भरेंगे तो आपको आपको सारी पोस्ट आपकी काउंट होगी, आपको अलग-अलग फॉर्म भरना पड़ेगा। देखिए S T S C female महिलाओं के लिए और इनके लिए यहाँ पर फीस नहीं होती, तो वो बेझिझक हो गया फॉर्म सारे भर सकते हैं, बाकी लोगों को फीस देनी पड़ेगी। तो ये छोटा सा एक डिफरेंस है जिसकी वजह से आप लोगों को थोड़ा सा फेस करना पड़ेगा, ठीक है, जो फीस भरने वाले कि आपको बहुत सारे फॉर्म भरने पड़ रहे हैं, तो ये चीज़ है। अब उसके बाद जब, जब आप एक्स्ट्रा चीज़ें मतलब एक्स्ट्रा फॉर्म आप भर देंगे तो क्या होगा, आप कॉमन कैंडिडेट कहलाओगे। कैसे? देखिए आपका अगर एक रीजन है, एक रीजन जो है, एक रीजन में आपने फॉर्म भर दिए, मान लीजिए आपने फॉर्म भर दिए, आपका वो रीजन के अलावा भी आपने दूसरे रीजन के भी फॉर्म भर दिए, दूसरा, तीसरा या चौथा या पांचवा, छठा, सारे रीजन के फॉर्म भर दिए मान लीजिए आपने। आप भले एग्जामिनेशन किसी एक रीजन में देंगे क्योंकि आपने वहां के सेंटर्स दे रखे, पर आपने फॉर्म बहुत सारे रीजन से आपने अलग-अलग पोस्ट देखी, हमें इस पोस्ट के लिए भी भरना है, इस पोस्ट के लिए भी भरना है, हमने पोस्ट अलग-अलग देख के हर लेवल पे हमारे फॉर्म भर दिए। अगर हम तीनों लेवल के एग्जाम देना चाह रहे हैं तो तीनों लेवल पे हमने अलग-अलग पोस्ट के एक बहुत सारे फॉर्म भर दिए। तो क्या होगा, आप कॉमन कैंडिडेट कहलाओगे दूसरे रीजन के लिए भी, मतलब आप सभी रीजनों का मिला के एक कॉमन कैंडिडेट होंगे। जब आप एग्जाम देंगे ना, आपके तीन एग्जाम होंगे यहाँ पर, अगर तीन मान लीजिए तीन वाले हैं, तीन तीनों लेवल के लिए एग्जाम भर, फॉर्म भरने वाले हैं, तो आप तीन एग्जाम होंगे, तीनों एग्जाम के जब आपका मेरिट बनेगी तो तीनों एग्जाम के मेरिट में आपके जो तीनों एग्जाम के मार्क्स है वो हर रीजन लेगा, ठीक है, आपका हर रीजन आपका मार्क्स ले लेगा, देख लेगा कि हाँ आपको काउंट करेगा, ठीक है, कॉमन कैंडिडेट हो गए, हो गए आप, क्योंकि तो आपको उनके रीजन के लिए भी, आपकी मेरिट के लिए भी वो काउंट करेंगे, तो उसके अकॉर्डिंग आपको जॉब मिलेगी। तो ये चीज़ समझिएगा, अगर इसमें नहीं समझ में आए तो पूछना। तो ये कॉमन सी चीज़ समझ में आ गई, कॉमन कैंडिडेट की कितने फॉर्म भर सकते हैं, क्या चीज़ करनी है, किस तरह से होनी है, सारी चीज़ बता दी। अब देखिए यार, बहुत सारी इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ें हैं, गलती आपको नहीं करनी, इसलिए मैं अभी आने वाले टाइम पे आपको वो भी बताऊंगा। तो फॉर्म भरने में अभी भी जल्दबाजी मत करना, थोड़ा हफ्ते भर का समय लो, सारी पोस्ट डिटेल्स देखो, समझो, क्योंकि काफ़ी पोस्ट है और काफ़ी पोस्ट में से बहुत सारी पोस्ट ऐसी है जो आपके काम की नहीं होने वाली है, तो इसलिए आप पहले देख लीजिएगा। और बहुत सी ऐसी पोस्ट होगी जो आपने अगर नज़रअंदाज कर दी और आपके काम की थी तो वो मिस हो जाएगी, तो ध्यान रखना इस चीज़ का।
तो आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। एंड फिर नई इन्फॉर्मेशन के साथ कुछ इंपॉर्टेंट आपको अभी और देनी है, आपका कास्ट सर्टिफिकेट और इनसे रिलेटेड है, कुछ मिस्टेक्स आप लोग कर देते हैं वो नहीं करना है, उनसे बचाना है आप लोगों को, तो वो चीज़ों के बारे में मैं थोड़ा सा अवेयर करूँगा अभी एक दो दिन, तो वो आपके वीडियोस नेक्स्ट आपके आ जाएंगे। तो यहीं आप रहिएगा, ये आपकी ही फैमिली है TIMES OF KNOWLEDGE channel, and मैं फिर मिलूंगा, फिर आऊँगा फिर नई इन्फॉर्मेशन के साथ। जब तक के लिए ऐसे ही मेहनत करते रहिए और अपनी सेहत का ज़रूर ध्यान रखिएगा। चलता हूँ, विदा लेता हूँ आप सभी लोगों से। जय हिंद, वंदे मातरम।